हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं India और China के जो लेटेस्ट स्टैंड ऑफ हुआ है उसमें क्या ये लड़ाई है, क्या इशू है और उसका बैकग्राउंड क्या है और किस तरीके से अभी 29 और 30 अगस्त की रात को India के सोल्जर्स ने बड़े ही ज़बरदस्त बहादुरी दिखाकर जो China के एरिया में कुछ पहाड़ियों पर कब्जा कर लिया है और हम एक तरीके से ट्रेड ऑफ कर रहे हैं उनसे कि आप अगर हमारी जो पहाड़ियां हैं जिन पर कब्जा किया हुआ है आप उनको छोड़ें तो हम भी आपकी पहाड़ियों को छोड़ देंगे। तो आइए अब बात करते हैं जो इसका लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो क्या है, इसके पास्ट के बैकग्राउंड के बारे में भी जानेंगे और किस तरीके से एक एक जियो पॉलिटिकल मूव चल रहा है जहां पर India is actually getting tilted towards USA. तो इन सब चीज़ों के बारे में हम आज चर्चा करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं कि अभी रिसेंटली हुआ क्या है कि 29 और 30 अगस्त को ये पेंगोंग लेक के पास में एक चुशुल सेक्टर जो हमारा काफ़ी क्रिटिकल सेक्टर है, यहाँ से यहाँ पर हमारे हेलीपैड्स भी हैं, हमारी एयर स्ट्रिप भी India ने बना ली है और इस एरियाज में China जो है अगर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है, इस चुशुल सेक्टर पर China कब्जा करता है तो यहाँ से वो India के अंदर जो रोड्स वगैरह बनी हैं और एरियाज़ हैं उस पर काफ़ी ईजिली एंटर कर सकता है। तो China बहुत कीन है कि उस पेंगोंग लेक के आसपास की जो पहाड़ियाँ हैं और जो टू जो ऊपरी इलाके हैं उन पर कब्जा करे और किसी तरीके से भी यहाँ तक आए। तो ऑफ लेट देखा गया कि लास्ट दो तीन साल से China काफ़ी इनकर्जन्स करता है, इनकर्जन करने के बाद कुछ दिन वहाँ रुकता है और वापस चला जाता है। बट इस बार China ने मई के महीने में यहाँ पर इनकर्जन स्टार्ट किया और जून तक आते आते कहा जाता है कि पूरे एरिया के अंदर करीब करीब 500 से 1000 किलोमीटर का एक एक रफ एस्टिमेट है, एरिया करीब करीब अपने अंडर में ले लिया है। And this is where clashes started. जून के महीने में आपने देखा था एक Galwan Valley के अंदर एक बहुत वायलेंट एक फाइट हुई थी, वो नॉर्थ के बारे में हम बताएंगे। और उसके बाद सदर्न साइड के अंदर भी जो China है वो काफ़ी ज़्यादा इनकर्जन्स कर रहा है, India उसे रोक रहा है। और अब किसी तरीके से देखा गया रिसेंटली कि पहली बार India ने उनके एरियाज़ पर अब कब्जा कर लिया है और बोला है कि जब आप हमारी जगह को खाली करेंगे तभी हम इन साउथ वाली जगहों को भी खाली करेंगे। तो आइए जानते हैं कि ये पूरा इश्यू क्या है। थोड़ा आपको इसकी जो मैप्स हैं इसमें भी जाना पड़ेगा कि China का जो एरिया है ये India की जो बाउंड्री है, हमारी एक्चुअल हमारा क्लेम है कि ये हमारी बाउंड्री है। इसमें से आप पिंक पोर्शन जो देख सकते हैं जो Ladakh वाला एरिया है ये ऑलरेडी हम 1962 में लूज़ कर चुके हैं इन टर्म्स ऑफ यहाँ पर China का कंट्रोल है। China बेसिकली जब लासा से उनका एक हाईवे है जो नेपाल के ऊपर से होता हुआ आता है और China बेसिकली जो उनका अपना शिनजियांग एरिया है जो यूगर मुस्लिम्स वगैरह वहाँ रहते हैं उनसे कनेक्ट करने के लिए उन्होंने एक बहुत बड़ा हाईवे बनाया हुआ है। एंड that is where उनके लिए स्ट्रेटेजिकली अक्साई चीन बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड that is why ये कहा जाता है कि 1962 में they were keen to capture this. उन्होंने ये एरिया कैप्चर कर लिया था। इसका बैकग्राउंड भी बताऊंगा कि क्यों ये कैप्चर हुआ था। बट इसके बाद आप देख सकते हैं एक इस जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, ये रेड लाइंस आप देख सकते हैं, ये वाला एरिया जो है अभी हाल फिलहाल में India और China के बीच में एक बॉर्डर माना जाता है, एक अंडरस्टैंडिंग के लिए। Not that India has given up the claim, but ये एक एक्चुअल कंट्रोल की हमारी सीमा मानी जाती है। बट इसी एरिया में आप देख सकते हैं कि जो China है रिसेंटली वो दो जगह, एक तो चुशुल वाले इलाके में जो आजकल फाइट हुई है इस एरिया में एंटर करने की कोशिश कर रहा है, और साथ में जो गलवान वाला इलाका था इस एरिया में भी वो एंटर करने की कोशिश कर रहा है। इस, अगर आप पहाड़ियों की बात करें तो जो पैंगोंग लेक है उसके आसपास करीब एट बड़ी पहाड़ियां हैं जिनको because finger की तरह से उसके एक स्ट्रेच हुए हुए हैं सारे मार्क्स, तो आप देख सकते हो कि इनको फिंगर वन टू एट बोला जाता है। ये फिंगर वन टू एट जो है all of them are part of India, but ever since May के बाद जैसे उनका इंक्रोचमेंट हुआ है, उन्होंने चार से बाद की जो पहाड़ियाँ हैं पाँच छः सात आठ उस पर कब्जा कर लिया है। हम बार बार उनसे कह रहे हैं कि आप इन पहाड़ियों से पीछे हटिए, और वो इन पहाड़ियों पर अभी भी अपना कब्जा जमाए हुए हैं। और आप देख सकते हो कि हमारे जो बेसिस हैं अभी हाल फिलहाल यहाँ पर हैं, और यहाँ पर भी कुछ क्लैश वगैरह ऑफ लेट हो रहे हैं। ये जो पैंगोंग लेक है ये 4350 मीटर की हाइट पर एक बहुत बड़े एरिया में फैली हुई है, जिसके नॉर्दर्न साइड में और ईस्टर्न साइड में China का कब्जा है और के सदर्न साइड में India का जो कंट्रोल है। तो अब जानते हैं कि इस पहाड़ियों के बीच में अभी इशू क्या हुआ रिसेंटली। रिसेंटली इशू ये हुआ है कि जो China है वो कहता है कि हम इस वाली बाउंड्री को, जो आठ के बाद वाला एरिया था वो China 1962 से इस तरफ एरिया में था। 1962 के बाद एक अंडरस्टैंडिंग थी जो एक एलएसी हम बोलते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की, इस तरफ का जो हिस्सा था वो China का था और इस तरफ India ने अपना कंट्रोल किया हुआ था। बट ऑफ लेट देखा गया मई जून के आसपास आते आते China इस आठ के बाद चार तक अपने सोल्जर्स को आगे पुश करके आ गया है। ये मोरलेस जो इलाके हैं, जो खाली बंजर इलाके थे, यहाँ पर ऑफ लेट China वाले आए हैं और इधर तक बैठ गए हैं और आगे अपने सारे एडवांस स्ट्रक्चर्स, मिलिट्री टैंक वगैरह भी लेके अब लड़ने के लिए ऑलमोस्ट रेडी होने की तैयारी कर रहे हैं। दिस इज़ वेयर India की जो क्लैशेस भी हुई हैं ऑफ लेट आफ्टर मई जून के बाद, वहीं से शुरुआत हुई है। India ने यहाँ पर आके उनको अब पुश करने के लिए कहा है कि आप पीछे हटे हैं। जब वो China वाले यहाँ से नहीं हटे हैं तो आप देखेंगे अभी साउथ के अंदर उनकी हमने कुछ पहाड़ियाँ हैं यहाँ पर अभी कब्जा किया है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। अगर आप ब्रॉड आइडिया देखेंगे, जो हमारा जम्मू कश्मीर का इलाका है, तो जम्मू कश्मीर के इलाके के अंदर जो पैंगोंग लेक है वो Ladakh के सदर्न रीजन में आती है, और इससे पहले जो एक फ़ाइट हुई थी जून के महीने के अंदर वो Galwan Valley में थी। तो ये दोनों एरिया में एक तरीके से फ़ाइट जो है China ने इंटेंसिफाई कर दी है, India में एक तरीके से इंक्रोचमेंट कर रहा है। और China ये कह रहा है कि हम लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की जो डिमार्केशन है, because वो एक बाउंड्री को मैप में ड्रॉ करना आसान होता है, लेकिन एक लाइन भी ड्रॉ करने का मतलब है 500 किलोमीटर लेफ्ट और राइट, तो उसकी जो फाइनल प्रिंट की जो डिमार्केशन है उस पर China कॉन्टेस्ट कर रहा है और कह रहा है कि ये हमारा इलाका है। तो आप देख सकते हैं Galwan Valley में जो फाइट हुई थी उसमें जब हमारे 20 जवान शहीद हुए थे तो हमने भी उनके करीब 30 से, बताया जाता है 30-35 से लेकर करीब करीब 100 चाइनीज़ जवान को भी उनको मारा था। और पहली बार उनको हमने एक ब्लडी नोज दी है कि अगर आप India से टकराओगे तो India आपको बहुत बड़ा जैब अब देने वाला है। India अब आराम से आपसे रिक्वेस्ट करके शांत बैठने वाला नहीं है। This is where you will find that जो Galwan Valley की जो फाइट थी वहाँ भी यही इशू था कि अगर ये वाली बाउंड्री है तो जो चाइनीज़ सोल्जर्स हैं, अगर ये नीचे वाला हिस्सा China का है जो कंट्रोल में है, तो ऊपर वाले हिस्से में वो Galwan Valley के अंदर आ गए थे और अपने सारे स्ट्रक्चर्स बनाने लगे थे। India ने आके उन सारे स्ट्रक्चर्स को तोड़ा और उनको भगाया। जब लड़ाई हुई तो उनको मारा भी और वापस अपना एरिया कब्जे में लिया। यही चीज़ आप देख सकते हैं कि इसके बाद क्या हुआ। जून महीने के बाद जो फिंगर 428 वाला इलाका था, वहाँ सैटेलाइट की जो पिक्चर्स हैं उसमें देखा जा सकता है कि काफ़ी सारे जो स्ट्रक्चर्स हैं, परमानेंट स्ट्रक्चर वहाँ पर China ने बनाने शुरू कर दिए हैं। आप देख सकते हो इसके साथ साथ जो नेपाल के पास का एक इलाका है, एक फील्ड वाला इलाका है जहाँ हमारा कैलाश मानसरोवर का जो पर्वत है और हमारे लिए काफ़ी India में रिलीजियस उसका इम्पोर्टेंस है, उस एरिया में भी रिसेंटली देखा गया है कि जो काफ़ी सारे एरियाज़ हैं वहाँ पर China अपनी मिसाइल्स वगैरह सेटअप कर रहा है, एडवांस बेसिस सेटअप कर रहा है और वो काफ़ी अग्रेसिव पॉस्चर ले रहा है, एज if कि वो War के लिए रेडी है। वहीं India भी जो है वो अपना पूरी टक्कर दे रहा है। इसका एक बैकग्राउंड हमारा इतिहास है कि 1962 में India और China के बीच में एक War हुई थी। Yes, no doubt India lost that war. Reason being कि हमारे पास ना हथियार प्रॉपर थे, ना हमारी तैयारी पूरी थी और हम काफ़ी सारा अपीजमेंट कर रहे थे China के लिए और हमारा प्रॉपर जो एक तरीका होना चाहिए War War के लिए हथियार वगैरह, वो हमारे पास गोला बारूद एनफ नहीं था। और हम इसे ओपनली मानते हैं कि हमारी ये गलती थी। हमारी जो क्लैश हुई थी वो बेसिकली Ladakh रीजन में और जो अपना नेफा का इलाका जो China बोलता है उस इलाके में हुई थी। तो ज़रा इसका भी बैकग्राउंड जान लेते हैं कि ये India China का जो इशू है ये आखिर में है क्या। हम काफ़ी कहते हैं कि उन्होंने हमारा कब्जा किया, हमने उनका कब्जा किया। तो India और China दोनों एक गरीब कंट्री थे 1945 के आसपास। दोनों कंट्री की सिविलाइजेशन थी, बहुत बड़े थे, बट मोर और लेस मिलिट्रीली और साइंस और टेक्नोलॉजी के हिसाब से ये बहुत एडवांस कंट्री नहीं थे। इन्हीं वजहों से आपने देखा था कि ब्रिटेन जो है वो India पर कब्जा कर ले गया और पूरा का पूरा एरिया उनके कंट्रोल में था। ब्रिटेन ने यही काम जब 1500-1600 के आसपास से उन्होंने शुरू किया तो China से भी लड़ाई की थी और 1700-1800 में आप काफ़ी सारे ओपियम War वगैरह देख सकते हैं। और वहाँ के भी थ्रू एक बेसिकली उन्होंने क्या किया था, हांगकांग अपने कब्जे में कर लिया था, China से 100 साल के ये लीज पे ले लिया था, पोर्चुगल ने मकाऊ ले लिया था और इस तरीके से तिब्बत का एरिया के अंदर भी बेसिकली China से वो सेपरेशन कह सकते हैं आप पुराने इतिहास के हिसाब से, वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री बना के India और जो तिब्बत है बेसिकली दोनों में ब्रिटेन का काफ़ी इंटरफेरेंस था और वो लोग एक तरीके से एक दूसरे को, इन दोनों कंट्रियों को कंट्रोल करते थे। यहाँ पर एक क्वाजी रूल था और यहाँ पर एक टोटल कंट्रोल था।
तो आप सोचें कि दो, अगर ब्रिटेन के दो कंट्री हैं तो उन्होंने टैक्स पर्पस से इन दोनों कंट्रीज़ को सेपरेट करने के लिए एक अपनी लाइन बनाई थी, जिसे हम आगे देख सकते हैं यहाँ पर मैकमोहन लाइन वगैरह जो हैं सारी आई हैं अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत के बीच में, वो सब अंग्रेज़ों ने अपने हिसाब से बनाई थी। जब 1947 में India इंडिपेंडेंट हुआ तो अंग्रेज़ों ने ये मैप्स हमें दे दिए और बोला कि ये हमारी बाउंड्री है, और हमने इसे अपना एक्सेप्ट करके इस बाउंड्री को अपने साथ ले लिया। हालांकि ये हमें लगता था ये हमें हमारी बाउंड्री है, बट ये आप जान सकते हैं ये सारे पहाड़ हैं, यहाँ पर कोई बाउंड्री नहीं खिलती है। यहाँ पर एक हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि ये एरिया हमारा था। बट इसी के साथ आप देखेंगे जब 1945 के बाद जब जापान सरेंडर कर गया वर्ल्ड War टू में और China एक तरीके से इंडिपेंडेंट होने की कोशिश किया, तो वहाँ पर रशिया की जो बैक्ड कम्युनिस्ट सपोर्टर्स थे China के अंदर, माओ ज़ेडोंग, उन्होंने पूरा एक रेवोल्यूशन लेके आए और विद इन फोर इयर्स के अंदर बाय 1949 आते आते China पर अपना कब्जा कर लिया। और उसके बाद उन्होंने अनाउंस किया कि हम एक वन China पॉलिसी फॉलो करेंगे और जितने भी उनके अलग अलग कंट्रीज़ थे बट पुराने इतिहास में उनका पार्ट था China का, बट पुराने इतिहास में वो China का पार्ट था, उसको वो एक साथ करना चाहेंगे। और वो वन China पॉलिसी आज भी शी जिनपिंग जो China के राष्ट्रपति हैं वो फॉलो कर रहे हैं। उस केस में हुआ ये कि 20 साल में आते आते इन्होंने तकरीबन सारे तिब्बत पर कब्जा कर लिया और शिनजियांग पर कब्जा कर लिया। कब्जा करने के बाद वो बेसिकली शुरुआत 1950 से ही हो गई थी, बट फाइनली जब दलाई लामा अपने लासा जो उनका तिब्बत का कैपिटल था वहाँ से भागे थे, उसके बाद से हम कह सकते हैं कि ऑफिशियली 1960s के आसपास उन्होंने पूरा तिब्बत पर कब्जा कर लिया। तिब्बत पर कब्जा करने के बाद China ने कहा कि जो हम उनके तिब्बत के ओल्ड मैप हैं, आई रिपीट, तिब्बत के ओल्ड मैप हैं, उसमें ये एरिया China कहता है कि ये हमारा है। साथ में जो उत्तराखंड के आसपास के भी कुछ एरिया हैं वो भी China क्लेम करता है कि हमारे तिब्बत के मैप के हिसाब से ये हमारे हैं। साथ में वो क्लेम करता है जो भूटान और आपका असम के साथ में एरिया मिला हुआ है तवांग, और ये पूरा जो आप देख सकते हैं जो नेफा वाला एरिया है, ये डॉटेड लाइंस हैं जो अरुणाचल प्रदेश का पार्ट है, ये सारा पार्ट China क्लेम करता है कि उनके ओल्ड तिब्बत के मैप में ये उनका हिस्सा है। तो China का जो क्लेम है वो ये है कि because पुराने जो मैप्स हैं उसमें ये पार्ट उनका है, that is why they would like to merge this with their one China policy, और वन China के अंदर इसको शामिल करना चाहते हैं। वेर India कहता है कि हमें 1947 में as per the McMahon line हमारे को ऑलरेडी बाउंड्री मिली हुई है, इसको ये हमारा ऑलरेडी बाउंड्री मिली हुई है, बोलेंगे उसके बाद मिली हुई है, और हम आपको ये वाला पार्ट नहीं दे सकते। तो बेसिकली जो क्लैश है वो बॉर्डर का है। तो हमने कहा कि because mister McMahon हमें ये ज़मीन दे गए हैं, because अंग्रेज हमें ज़मीन दे गए हैं, इसलिए ये हमारी है।
बट China कहता है कि ज़मीन मेरी है, मैकमोहन कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि ये आपकी ज़मीन है। एंड दिस इज़ वेयर एक अंडरस्टैंडिंग का डिफरेंस आया। और देखा होगा आपने 1950 से China जो है इस एरिया में अपनी बाउंड्रीज के अंदर, ये बाउंड्री बना नहीं था ना India का, ना China का, ना पाकिस्तान का। India और पाकिस्तान यहाँ बिजी थे और ये चाइनीज़ लोग जो हैं अपने आप नॉर्मली हमारे एरिया में आते जा रहे थे और हमें लगता था बस आए हैं पहाड़ियों पर घूमने, तो क्या हुआ। और 1962 आते आते ये ऑलरेडी यहाँ तक आ गए थे। तो जब India और China की जो War हुई है वो बेसिकली जब वो यहाँ से बाद इधर उत्तराखंड के अंदर और इस एरिया में और बाकी एरिया में भी अंदर आने लगे, तब हमारी क्लैशेस हुई थी और हमने उनको भगाने की कोशिश की थी। पर उस भगाने की कोशिश के अंदर 1962 में हमारी प्रिपरेशन नहीं थी। हम मुश्किल से करीब जो हथियार थे वो हमारे पास 10-12 दिन के थे, हमारे पास गोलियां, बंदूक, वेपन्स प्रॉपर नहीं थे। एंड वहाँ पर वो ऑटोमेटिक वेपन्स लेकर और बाकी सपोर्ट के साथ लेकर उन्होंने हम पर अटैक किया और हमने उस जगह को सीड कर दिया और इस तरीके से China ने यहाँ पर एरिया कंट्रोल कर लिया था। वो इस एरिया के अंदर, अरुणाचल प्रदेश के अंदर भी हाफ तक आ गए थे, बट जैसे ही वो हाफ अंदर आ रहे थे India ने अमेरिका की मदद ली थी, हथियार आने शुरू हो गए थे। China को लगा कि अगर India अमेरिका के साथ सपोर्ट में खुल के और अमेरिका India के साथ खुल के सपोर्ट में आ गया तो देर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि नॉट ओनली वो ये वाला इलाका अपना लूज़ कर देंगे, बट शायद वो तिब्बत भी पूरा लूज़ कर देंगे। इसी वजह से माओ ने अनाउंस किया था, जब अक्टूबर में आपने देखा था लड़ाइयाँ शुरू हुई, तो एक विद इन ट्वेंटी डेज़ के अंदर माओ ने कहा कि हम युद्ध विराम की घोषणा करते हैं और 20 दिन पहले हम जहां थे हम वहां वापस जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि 20 दिन के अंदर जो China जो है इस एरिया में आ गया था और उसके बाद वो 20 दिन के बाद वापस अपने ओल्ड बॉर्डर पे चले गए थे। बट जो अक्साई चिन वाला एरिया है वो 20 दिन के पहले ही ऑलरेडी यहाँ पर थे और तकरीबन 10 साल से वो ऑलरेडी यहाँ पर कब्जा किए हुए थे, इसलिए वो 20 दिन के दौरान पीछे नहीं गए और उन्होंने कहा ये तो हमारा एरिया है, आप कैसे क्लेम कर रहे हो, यहाँ पर तो हम सालों से हैं। और इसी वजह से आप देख सकते हैं कि ये वाला एरिया हमने लूज नहीं किया था, वो लोग ऑलरेडी अंदर आ गए थे 1945 के आसपास के बाद से, और 1962 तक ऑलरेडी उन्होंने यहाँ दीवारें और बाउंड्री नहीं बट रोड तो बनानी शुरू कर दी थी। तो इस तरीके से India और China के बीच में इशू क्या है? इशू है बॉर्डर का अंडरस्टैंडिंग। इसीलिए बॉर्डर के डिमार्केशन करना ही एक प्रॉपर सॉल्यूशन है India और China के बीच में। बट ये कैसे होगा, ये बातचीत से हो सकता है और War से कोई सॉल्यूशन नहीं है। बट आइए अब जानते हैं कि China अगर इतना अग्रेसिव पोस्चर ले रहा है अपने कंट्री को की बाउंड्रीज को बढ़ाने में, तो उसका कारण क्या है? कारण सिर्फ सिंपल है कि India और China आने वाले 30-40 साल के अंदर दो इकोनॉमिक सुपर पावर बनने वाले हैं। जहां China ऑलरेडी सुपर पावर बन गया है, ऑलमोस्ट लाइक कंट्रोल कर रहा है अपना जब वर्ल्ड के इकोनॉमिक मैप में India अब जस्ट वहाँ से चलना शुरू हुआ है और China को चैलेंज करने वाला है। इसी वजह से जो दोनों कंट्रीज़ हैं वो अपने अपने जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं, रॉ मटेरियल के लिए जो मार्केट का एक्सेस है, बाकी सब चीज़ों को कंट्रोल करेंगे। और China चाहता है कि हमारा एक राइवल क्रिएट हो, बने, उससे पहले ही उसको डेसिमेट करो और अपना टोटल कंट्रोल लो। तो बेसिकली India को नज करता जा रहा है और प्रेशराइज कर रहा है कि हमारे को रोड का एक्सेस दो, हमारे को बाउंड्री का जो है वो उसमें हमारी है, और इस तरीके से वो एक तरीके से India को प्रेशर में लाना चाहता है। बट India भी अब उस प्रेशर को लेने को तैयार नहीं है। उसने कहा है हम आपको प्रेशर लेंगे नहीं, आपको उल्टा प्रेशर देंगे। और इसी की वजह से India एक नए जियोपॉलिटिकल जो मूव में खेला है, India जो है एक नए जियोपॉलिटिकल गेम के अंदर एंटर कर गया है। आइए अब जानते हैं कि China इस एरिया को क्यों कंट्रोल करना चाहता है Ladakh के आसपास। तो आप देख सकते हैं कि Ladakh के आसपास अगर आप ऊपर एरिया में जाना चाहते हैं तो पूरा का पूरा सेंट्रल एशिया के अंदर बहुत बड़ा गैस वगैरह का रिजर्व है। तो China जो अपना लासा से लेकर Ladakh होते हुए जो एरिया है वहाँ पर पूरी रोड्स वगैरह बनाना चाहता है और इस एरिया को कब्जा करना चाहता है। तो वो एक बहुत ज़्यादा बड़ा इन्फ्लुएंस क्रिएट करना चाहते हैं ओवर here. इसी की वजह से उन्होंने एक यहाँ ऑर्गेनाइजेशन भी बनाया है, S C O, Shanghai cooperation organisation, जिसमें 2017 में India एंड पाकिस्तान भी उसके फुल टाइम मेंबर बन गए हैं। China जहां एक तरफ ये सब चीज़ें कर रहा है, बट एक और इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है जो आपको जानना चाहिए कि China एक मुसीबत में ही फंसा हुआ है। India के ठीक ऊपर आपका इलाका देखेंगे जो तिब्बत से ऊपर वाला एरिया है, जो कजाकिस्तान, किर्गिस्तान जो बोलेंगे दोबारा से, India के Ladakh के ऊपर जो एरिया है ये पूरे स्टेट को कहा जाता है शिनजियांग एरिया, जिसके बॉर्डर्स जो हैं कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान के साथ मिलते हैं। यहाँ के लोग ज़्यादातर जो हैं टर्किक मुस्लिम्स हैं और ये अपने इस्लामिक प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हैं। China जो कि एक एग्नोस्टिक कंट्री है, नास्तिक कंट्री है, वहाँ पर रिलीजन को आप ओपनली फॉलो नहीं कर सकते। इसीलिए ऑफ लेट China ने को लगा कि अगर पूरे दुनिया का, पूरे अपने China में, कि अगर पूरे China में अगर वो कल्चरल कंट्रोल करना चाहता है तो यहाँ के लोगों को भी उनको रिलीजियस प्रैक्टिस करने से रोकना होगा। इसी की वजह से पिछले 10 साल के अंदर शिनजियांग इलाके में करीब 80 लाख मुस्लिम्स को China ने अपने यातना शिविर, कंसंट्रेशन कैंप में रखा हुआ है। वहां पर उन मुस्लिम्स को अपने रोज़े रखना, नमाज पढ़ना, प्रेयर करना अलाउड नहीं किया है। वहां पर मॉस्क सारी डिस्ट्रॉयड कर दी गई हैं। तो China के लिए एक ये वाला मुद्दा बहुत बड़ा इशू बन गया है, because यहाँ पर बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहे हैं।
और उसका जो फ्रेंड्स हैं सारे के सारे पाकिस्तान एंड ऑल, वो उसके बारे में एक शब्द नहीं कहते हैं। तो ये जो इशू है China का, यहाँ पर काफ़ी सारे लोग रिवोल्ट करते हैं और China उनको सप्रेस करता है। तो China के लिए ये इलाके में अपनी रोड्स बनाना और बाकी सारे चीज़ें करना इसलिए ज़रूरी है ताकि वो यहाँ पर इस एरिया को अच्छे से कंट्रोल कर पाए। इसी वजह से China जो है यहाँ पर अपना एरिया पर कंट्रोल काफ़ी बड़ा करना चाहता है। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि तिब्बत के अंदर भी रिवोल्ट्स होते रहते हैं, विद्रोह होते रहते हैं। तो China को ये बहुत सेंसिटिव एरिया लगता है कि अगर उसे वन China पॉलिसी बनानी है, आप देख सकते हैं इस वन China के अंदर अगर ये एरिया पूरा मंचूरियन था, मंचूरिया कहते थे, और ये एरिया मेन आइलैंड था और मेनलैंड China बोलते हैं हम उसे, साथ में ये एरिया तिब्बत था और ये वाला शिनजियांग था। China इन सारों को एक साथ करने के लिए चाहता है कि एक पूरी की पूरी इंटीग्रल पॉलिसी फॉलो करे और वो साम दाम दंड भेद सब पॉलिसी फॉलो करके इस एरिया पर कैसे भी करके इनको यूनाइट करना चाहता है। इसी वजह से China काफ़ी आजकल बदनाम भी हुआ है, because Xinjiang area में जो उसने ह्यूमन राइट्स वायलेशन किए हैं वो अब अमेरिका भी ओपनली बोल रहा है उसके बारे में, India ने भी और बाकी कंट्रीज़ ने भी इसके बारे में क्वेश्चन रेज करना शुरू कर दिया है। तो आइए देखते हैं अगर China India से इतनी सारी लड़ाई भी कर रहा है तो फिर इसका आगे का फ्यूचर क्या है। ऑफ लेट देखा गया जब प्रधानमंत्री मोदी 2014 में India में प्राइम मिनिस्टर बने, उसके बाद उनका एक initiative था कि हमारी लड़ाइयाँ जो हैं वो एक तरफ हैं, ये लड़ाइयाँ हम दूर कर सकते हैं, अपनी बाउंड्री डिस्प्यूट्स को सॉल्व कर सकते हैं बातचीत के साथ। और इसी को चीज़ों को लेते हुए आगे India ने काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव मूव्स खेले। उन China के राष्ट्रपति को, वो प्रधानमंत्री बनते ही जो पहले राष्ट्राध्यक्ष थे वो China के थे जिनको बुलाया गया शी जिनपिंग को कि आप आएँ और बातचीत करें। इसके बाद India के बीच में जो एक डोकलाम इशू हुआ था, उसके बाद में एक वुहान समिट हुआ था जहां पर यह कहा गया था कि आगे से हम बातचीत किया करेंगे और अपने सारे मुद्दों को सॉल्व करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं कि 2019 में India ने भी China के प्रेसिडेंट को इनवाइट किया मामलापुरम तमिलनाडु के अंदर, या अपने सारे फोटोज़ और नारियल पीते हुए शी जिनपिंग को देखा होगा, और आपने देखा होगा नारियल पीते हुए शी जिनपिंग को, और उन्होंने पूरे टेम्पल के अंदर जो टॉक्स वगैरह हो रही हैं, ऐसी बातें India ने initiative लिए थे और ये बातचीत सफल भी हो रही थी। बट हमें लगता है कि China इन बातचीतों के बहाने एक अपना दूसरा षड्यंत्र रच रहा था। वो उसी षड्यंत्र के अंदर वो बातचीत करते करते हमारे फिंगर फोर टू एट के अंदर एंटर कर गया। तो देख सकते हैं कि आप China को जो है इतना इजीली नहीं ले सकते, वो फ्रेंड्स नहीं हैं, वो बहुत ज़्यादा कनिंग अप्रोच फॉलो करते हैं, तो हमें उनसे ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ेगा। तो इसके बाद जो हुआ अभी सारा का सारा कब्जा, फिर उसमें India का क्या काउंटर मूव हुआ। India का काउंटर मूव जो पहला अभी रिसेंटली हुआ है कि आप देख सकते हैं कि जो China के अंदर एक इलाका है जिस पर बेसिकली जो टॉप मोस्ट पहाड़ियां हैं, इस पहाड़ियों के जो समूह है उसको हम ब्लैक टॉप हिल कहते हैं। India ने अभी 29 और 30 अगस्त को इस एरिया में जाके, China की टेरिटरी में जाके, एक्चुअली ये हमारी टेरिटरी है बट China कंट्रोल्ड है, उसमें जाके इसकी पहाड़ियों पर कब्जा कर लिया है और अपने एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स जैसे कि नाग है, वरुणास्त्र है, इन सब हेलिना है, इन सबको यहाँ लगा दिया है। अगर China अपने एरिया के अंदर से कोई टैंक वगैरह लेके आता भी है तो उनको हम आराम से फोड़ सकते हैं। और अब हम यहाँ पर कब्जा करके China से बार्गेन कर रहे हैं कि अगर आपको अपना जगह चाहिए तो पहले हमारा जगह खाली करो, वरना अब हम आपसे लड़ने को तैयार हैं। तो एक क्लियर कट India का मूव है जो आप देख सकते हैं। दोनों तरफ से टैंक्स जो हैं हमारे चुसुल की तरफ से और उनके कैलाश मानसरोवर की साइड से ऊपर आते आ रहे हैं। टैंक्स लगना शुरू हो गए हैं। India ने भी अपनी जो हवाई पट्टी है वो Ladakh में बना ली है और सी ग्लोब मास्टर वगैरह जैसे जो अच्छे यूएस के जो ट्रांसपोर्ट वाले जितने भी प्लेन्स हैं, फाइटर जेट्स हैं, वो वहाँ पर लैंड कर रहे हैं। हाँ, टैंक्स को एयरलिफ्ट करके उस एरिया में लाया जा रहा है ताकि अब हम China पर भरोसा नहीं कर सकते। अब हमें वहाँ पर अपनी सुरक्षा के लिए प्रॉपर अरेंजमेंट करने होंगे। उसी वजह से आप देख सकते हैं ऑफ लेट India ने एक बहुत ज़बरदस्त अग्रेसिव पोस्चर लेकर अपनी तैयारियों को दुरुस्त किया है और उस एरिया में जाके China को वहां से खदेड़ने की तैयारी शुरू की हुई है। इसी के साथ आप देख सकते हैं कि ये सब डेवलपमेंट होने के साथ अब ये भी क्या हुआ, तो अब यस्टरडे की बात है तो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन SCO का एक रक्षा मंत्रियों का एक सम्मेलन हुआ है मॉस्को में, जहां पर हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी और China के रक्षा मंत्री दोनों के बीच में मीटिंग हुई है और India ने क्लियरली दो टूक जवाब दे दिया है China को कि अब हम हम आपसे बातचीत तभी करेंगे जब आप हमारे एरिया से पीछे हटेंगे, वरना हम भी अब आगे इसी तरीके से पोस्चर लेते जाएंगे। अगर आप लड़ाई के लिए तैयार हैं तो हम भी लड़ाई के लिए तैयार हैं। तो India ने बहुत बड़ा एक अग्रेसिव पोस्चर लिया हुआ है। साथ में अब India एक और मूव खेल रहा है, because सिर्फ China को यहीं पर टक्कर नहीं देना है, अब आपको China को भी चारों तरफ से घेरना होगा। जैसे कि मैंने एपिसोड वन में बताया था, China हमारे चारों तरफ एक तरीके से हमें एनसर्कल करने के लिए तीन तरफ पोर्ट बना रहा था। आप उस एपिसोड को ज़रूर देखें जो श्रीलंका का एक फर्स्ट पॉलिसी अप्रोच था, उसमें मैंने सारी बातें करी हैं। तो जहां China India को इंसर्कल करने की कोशिश कर रहा है, तो अब India भी अब China को इंसर्कल करने के लिए और थ्रेट करने के लिए बाकी जो फ्रंट एरिया है वो भी ओपन कर रहा है। इसमें जो India नेक्स्ट मूव ले रहा है, India QUAD का मेंबर बन गया है और अब वहां पर एक ज़्यादा कॉपरेशन कर रहा है। तो एक तो एक QUAD है क्या? ये QUAD चार देशों का समूह है जिसमें India, Australia, America and Japan, ये चारों मिलके इस एरिया में जो पैसिफिक ओशन वाला एरिया है और जो इंडियन ओशन वाला एरिया है, यहाँ पर अपना टोटल कंट्रोल करना चाहते हैं और वो China को ओपन थ्रेट देना चाहते हैं। इसीलिए आप देख सकते हैं इस मैप में जो है ये एरिया पूरा का पूरा एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस का है। स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस का ये एरिया क्यों है? Because China जो है अपना सारा एक्सपोर्ट, 100% एक्सपोर्ट जो है वो इस रीजन से अमेरिका में और यूरोप में करता है। अगर इस इलाके में हम अपना जो ओशन वाले इलाके में अपना कंट्रोल कर लें तो China कुछ नहीं कर पाएगा, उसकी इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएगी। इसी वजह से अब India China को ओपन थ्रेट दे रहा है और India, Australia, America and Japan मिलकर एक QUAD स्ट्रेटजी बना रहे हैं। साथ में आप देखेंगे India ने रिसेंटली अपने जहाज भी कुछ नेवी के वॉरशिप साउथ China सी में भेज दिए हैं वियतनाम को सपोर्ट करने के लिए। इस वजह से भी China अब तिल मिला गया है कि तुम मेरे एरिया में क्या कर रहे हो, तो हम भी उनको बोल रहे हैं कि तुम हमारे एरिया में क्या कर रहे हो, अगर तुम यहाँ से नहीं हटोगे तो आगे हम अग्रेसिव पॉस्चर हम भी लेते जाएंगे। तो एक QUAD जो एक स्ट्रेटेजी है India ओपनली प्ले कर रहा है। साथ में India जो बाकी आसियान कंट्रीज भी हैं, आप देख सकते हो सिंगापुर, कंबोडिया, वियतनाम, इनके साथ भी कुछ अलग कोलैबोरेशंस कर रहा है और इस एरिया में सारे के सारे बड़ी अपनी जो पेनेट्रेशन है उसको बढ़ा रहा है। India ने यूएसए के साथ मालाबार डिफेंस की जो एक्सरसाइज है वो और ज़्यादा इंटेंसिफाइड कर दी हैं। नाइनटी टू, नाइनटीन, उन्नीस सौ बयानवे से वो शुरू हुई थी, लेकिन अब जापान भी उसका पार्ट हो गया है 2015 में, और ये मालाबार एक्सरसाइज काफ़ी ज़्यादा बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई हैं, जहाँ पर हम लोग एवरी ईयर काफ़ी बड़े फॉर्म में ये एक्सरसाइज होती हैं और मिलिट्री एक्सरसाइज करना ज़रूरी है, एक दूसरे के एयरक्राफ्ट का कम्युनिकेशन समझना, अटैक करने की स्ट्रेटजी बनाना, उन सब में India अब काफ़ी एग्रेसिव रोल प्ले कर रहा है। साथ में हमने एक और चीज़ देखा है कि यूएसए जो पहले अपने पूरे के पूरे पैसिफिक रीजन रीजन के अंदर अपना कंट्रोल करता था, अब वो India को लेकर एक नई स्ट्रेटजी बना रहा है और इस उसने अपने पूरे कमांड का भी नाम जो है वो इंडो पैसिफिक रीजन दे दिया है। तो आप देख सकते हैं कि जो कमांड था यूएसए का, जो पहले यूएसए पैसिफिक कमांड होता था, अब वो India के साथ रखकर उसे यूएस इंडो पैसिफिक कमांड बोल दिया गया है। तो India, because China हमें बहुत ज़्यादा प्रेशराइज कर रहा है और हमें अब अलाइज चाहिए है उस चीज़ China को भी घेरने के लिए, तो India कहा जाता है कि अब काफ़ी ज़्यादा इंक्लाइन कर गया है टुवर्ड्स यूएसए, और India और यूएसए मिलकर अब इस रीजन में कंट्रोल करना चाहते हैं along with Australia and Japan. तो QUAD के आने के बाद ये पूरा का पूरा जो बैलेंस है जो पहले China के फेवर में था, अब ऑलमोस्ट लाइक एक तरीके से बराबरी की टक्कर आने आनी शुरू हो गई है और China इसे ओपन थ्रेट की तरह से देख रहा है। इसके साथ साथ India और अमेरिका अब जो मिनिस्टर लेवल पे भी हर साल मीटिंग करते हैं, जिसे हम टू प्लस टू की मीटिंग कहा जाता है, जिसमें विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री दोनों देशों के साथ में मिलकर हर साल एक एनुअल सबमिट करते हैं और उसमें और एक्सचेंज ऑफ कॉपरेशन हैं वो कैसे बढ़ें उसके बारे में बात करते हैं। आप आप देख सकते हैं कि हमारी जो फॉरेन मिनिस्टर थी लेट सुषमा जी एंड निर्मला सीतारमन जी जो रक्षा मंत्री थी, वो 2018 में अमेरिका के जो काउंटर पार्ट्स थे उनके साथ India में सबमिट किया था। इस साल ये सबमिट वर्चुअल हुआ है, बट हम साथ साथ अमेरिका के कुछ नए नए एग्रीमेंट भी साइन अप करते जा रहे हैं, जिसको हम सैन्य संधि कहते हैं। India और यूएसए के कुछ इनफॉर्मल एग्रीमेंट्स भी साथ में होते गए हैं। कुछ रिसेंट एग्रीमेंट का नाम है BECA, basic exchange and cooperation agreement, LEMOA and COMCASA. इनके बारे में मैं फ्यूचर में चर्चा करूंगा। तो India नॉट ओनली अमेरिका के साथ QUAD बना रहा है, नॉट ओनली वो पूरी मालाबार एक्सरसाइज कर रहा है, जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की जो हाई लेवल मीटिंग होती हैं वहाँ कोलैबोरेशन कर रहा है, बट अब इनफॉर्मली हम लोग आपस में एग्रीमेंट करके उसको एग्जीक्यूट भी करना शुरू कर दिए हैं। तो एक तरीके से India और अमेरिका के बीच में ये सारे के सारे जो कोलैबोरेशंस हैं, टाई अप्स हैं, वो बढ़ते जा रहे हैं। और इससे कहा जाता है कि India अगर QUAD में आता है तो उसका हमें फ़ायदा तो है, बट एक नुकसान भी हो सकता है। वो नुकसान ये है कि जो रशिया है, जो हमारा ओल्ड अलाई है, अगर हम अमेरिका की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड हो गए तो शायद हो सकता है कि रशिया जो है वो China के साथ अलाई बन जाए और Russia Pakistan China can be another danger that we have. So this is where बोला जाता है कुछ विशेषज्ञों के द्वारा कि हालांकि China के प्रेशर की वजह से India must take support from USA and try to counter China, but उसको साथ में ही रशिया को भी अपने फेवर में रखना होगा, ओनली देन वो हमारे लिए कभी डेंजर नहीं बनेगा। इसी के साथ आपने देखा आज हमने India और China के बीच में जो स्टैंड अप हुआ उसके बारे में डिटेल चर्चा की, India का जो QUAD मूव है उसके बारे में बात की। आने वाले टाइम पर हम इन सारे जो बाकी डेवलपमेंट हैं जो फ्यूचर में होने वाला है उसका और आपको जानकारी देते आएंगे। Till then stay tuned, bye bye.